नमस्कार। आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर, कक्षा षष्ठी, विषय हिंदी, पाठ ग्यारह, जो देख कर भी नहीं देखते, भाग एक। आज हम पाठ जो देख कर भी नहीं देखते इसका अध्ययन करेंगे। इसकी लेखिका है हेलेन केलर। इनके जीवन परिचय के बारे में हम जानेंगे। कॉलेज के दिनों में ही प्रकाशित अपनी आत्मकथा the story of my life में वे लिखती हैं, मुझे ये तो याद नहीं कि ऐसा कैसे हुआ, लेकिन ऐसा लगता था कि रात कभी ख़त्म क्यों नहीं होती और सुबह क्यों नहीं आती। ये दुनिया की सभी भाषाओं में इस किताब के अनुवाद हुए हैं। इसके अलावा भी उनकी दस पुस्तकें और शांति के लिए काम किया। हेलेन केलर भारत भी आई थी। हेलेन केलर 1880 से उन्नीस सौ अड़सठ अमेरिका एक ऐसा नाम है जो घोर अंधकार के बीच भी रोशनी देता रहा। कल्पना करो कि जो न सुन सकता हो, न देख सकता हो, फिर भी वह पढ़ना, लिखना और बोलना सीख ले, भरपूर आशा और आकांक्षा के साथ जीवन जीने लगे और उसके योगदान दुनिया के लिए मददगार बन जाए, ऐसी थी हेलेन केलर। जब वे डेढ़ वर्ष की थी, बचपन की एक गंभीर बीमारी की वजह से उनकी देखने और सुनने की शक्ति जाती रही, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। अब हम पाठ के कुछ मुख्य बिंदु के बारे में जानेंगे। हेलेन केलर का जन्म अमेरिका में 1880 में हुआ था। वे डेढ़ वर्ष की थी जब एक गंभीर बीमारी के कारण उनकी देखने और सुनने की शक्ति खत्म हो गई, लेकिन उन्होंने जीवन से हार नहीं मानी और उन्होंने उच्च शिक्षा पाई। उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी, स्टोरी ऑफ लाइफ। उन्होंने दस पुस्तकें और सैकड़ों लेख लिखे। लोगों को अपने अधिकारों के लिए जागृत करना, विश्व शांति के लिए कार्य करना आदि। अब हम पाठ के शब्दार्थ जानेंगे। परखने, जांचने, अचरज, आश्चर्य या हैरानी, रोचक, अच्छी लगने वाली, समा, वातावरण, मुग्ध, मोहित, क्षमता, ताकत, कदर, पहचानना, आस, उम्मीद, नियामत, ईश्वर की देन, इंद्रधनुषी यानी अनेक प्रकार के रंग।
जो देख कर भी नहीं देखते। कभी कभी मैं अपने मित्रों की परीक्षा लेती हूँ, यह परखने के लिए कि वह क्या देखते हैं। हाल ही में मेरी एक प्रिय मित्र जंगल की सैर करने के बाद वापस लौटी। मैंने उनसे पूछा, आपने क्या क्या देखा? यानी हेलन केलर कहना चाहती हैं कि वह अपने मित्रों की कभी कभी जांच करती हैं, उनकी परीक्षा लेने की कोशिश करती हैं कि जब वह जंगल की सैर के बाद जब वह वापस लौटते हैं तब वह उनसे पूछती थी कि क्या उन्होंने जंगल में क्या क्या चीज़ें देखी। तब उन्हें वापस कुछ खास तो नहीं, उनका जवाब था। मुझे अचरज नहीं हुआ क्योंकि मैं अब इस उत्तरों, इस तरह के उत्तरों की आदी हो चुकी थी। यानी हेलन केलर रोज़ रोज़ ये सुन के बात वो जान चुकी थी कि लोग इसी प्रकार की बात दोबारा कहेंगे। मेरा विश्वास है कि जिन लोगों की आँखें होती हैं वे बहुत कम देखते हैं। यानी हेलन केलर को ये विश्वास हो गया था कि जिन लोगों की आँखें होती हैं वे बहुत कम देखते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई मनुष्य जंगल की सैर करे और उसे कुछ भी नज़र ना आए। क्या यह संभव है कि भला कोई जंगल में घंटा भर घूमे और फिर भी कोई विशेष चीज़ न देखे? मुझे, जिसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, सैकड़ों रोचक चीज़ें मिलती हैं जिन्हें मैं छू कर पहचान लेती हूँ। यानी हेलन केलर कहना चाहती हैं कि वह अंधी होने के बावजूद भी इतनी चीज़ें छू कर पहचान लेती थी, तो लोगों की आँखें होने पर भी उन्हें कोई रोचक चीज़ें क्यों नहीं दिखाई देती। मैं भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड़ की खुरदरी छाल को स्पर्श से पहचान लेती हूँ। बसंत के दौरान मैं टहनियों में नई कलियाँ खोजती हूँ। मुझे फूलों की पंखुड़ियों की मखमली सतह छूने और उनकी घुमावदार बनावट महसूस करने में अपार आनंद मिलता है। यानी अनेक प्रकार की जो चाहे चीज़ें खुरदरी है, चाहे वह चिकनी, वह नई नई कलियों में, वह नई नई टहनियों में कलियाँ खोजती थी और फूलों की पंखुड़ियों को छू कर उनके मखमली होने का एहसास करती थी।
अब आगे का पाठ हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अब कुछ गृह कार्य प्रश्न है। जिन लोगों के पास आंखें हैं वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। हेलन केलर को ऐसा क्यों लगता था? हेलन केलर को ऐसा इसलिए लगता था क्योंकि लोगों की संवेदना खत्म होती जा रही थी। हमारे पास जो है हम उसकी कद्र नहीं करते हैं और जो नहीं है उसे पाने की इच्छा रखते हैं। प्रकृति का जादू किसे कहा गया है? यहाँ पर प्रकृति का जादू प्रकृति के सौंदर्य तथा उसमें हो रहे निरंतर बदलाव को कहा गया है, जो हमें दिन प्रतिदिन अपनी ओर आकर्षित करती है। कुछ खास तो नहीं, हेलेन की मित्र ने यह जवाब किस मौके पर दिया और यह सुनकर हेलेन को आश्चर्य क्यों हुआ? जंगल से सैर करके लौटी हुई अपनी एक प्रिय मित्र से जब हेलन ने पूछा, आपने क्या क्या देखा, तब उनके मित्र ने यह जवाब कुछ खास तो नहीं कहा। जिस प्रकृति के स्पर्श मात्र से उसका मन आनंदित हो उठता है, उस सुंदर आकर्षण प्रकृति के दर्शन इसलिए यह सुनकर हेलन को आश्चर्य हुआ। हेलन केलर प्रकृति की किन चीज़ों को छूकर और सुनकर पहचान लेती थी? पाठ पढ़कर इसका उत्तर लिखो। हेलन केलर प्रकृति की कुछ चीज़ों को छूकर और सुनकर पहचान लेती हैं, जैसे भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल, चीड़ की खुरदरी छाल को स्पर्श से पहचान लेती हैं। वसंत के दौरान टहनियों में नई कलियां, फूलों की मखमली पंखुड़ियों को स्पर्श से पहचान लेती हैं। अपनी अंगुलियों के बीच झरने के पानी को बहते हुए महसूस कर आनंदित हो उठती हैं। चिड़िया के मधुर स्वर को सुनकर लेखिका हेलन केलर पहचान लेती थी, क्योंकि वह नेत्रहीन थी। ये जो भी गृह कार्य के प्रश्न हैं, ये आपको शुद्ध और सुंदर लेखनी में कॉपी में करने हैं। सबसे पहले शब्दार्थ दिए हुए हैं, वो शब्दार्थ करने हैं। धन्यवाद।